नमस्कार, DevBhoomiLive में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ तरन्नुम जहान शेख। 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर उत्तराखंड में सियासी सरगर्मियां बढ़ने लगी है। इसी कड़ी में आम आदमी पार्टी ने भी पूरी ताकत चुनाव प्रचार में झोंक दी है। आम आदमी पार्टी की तरफ से सीएम पद का चेहरा कर्नल अजय कोठियाल को घोषित किया गया है, जो गंगोत्री विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे। इसकी घोषणा कल दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने की है। और आपको बता दें कि ऐसे में आम आदमी पार्टी लगातार काफी ज्यादा सक्रिय नजर आ रही है।
2022 चुनाव को लेकर तैयारी जोरों पर है। तमाम राजनीतिक पार्टियां उत्तराखंड में जोर आजमाइश कर रही है। आम आदमी पार्टी भी 2022 चुनाव के मद्देनजर तैयारी कर रही है और कर्नल कोठियाल को अपना सीएम चेहरा घोषित कर चुकी है। अब कर्नल साहब गंगोत्री से चुनाव लड़ेंगे, इस बात का भी कल उस पर जिक्र हुआ था और घोषणा भी कर दिया गया है। कर्नल साहब इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। कर्नल अजय कोठियाल साहब, किस तरह से देखते हैं, पहले तो आपका चेहरा सीएम के लिए यहाँ पे घोषित कर दिया गया, अब गंगोत्री से आप चुनाव लड़ेंगे और गंगोत्री के बारे में एक कहावत है कि गंगोत्री में जो पार्टी जीतती है वही सत्ता तक पहुंचती है।
देखो, ये तो है कि एक मिथ है, एक मिथ्या है और इन चीज़ों को पहाड़ों में काफ़ी फॉलो भी करा जाता है, तो इन चीज़ों को तो हमें भी फॉलो करना चाहिए। लेकिन साथ में ये है कि कहीं ना कहीं खाली मिथ्या को ही लेके नहीं चलना चाहिए, साथ में ये भी होना चाहिए कि आदमी अपने ताकत, काम करने की क्षमता, उसे भी लेकर के चले आगे। और इन्हीं चीज़ों को लेकर के आम आदमी पार्टी ने जब कोई, कोई डिसीजन लेती है पार्टी, तो वो ना जनता की बात सुनती है और जनता की बात को देखते हुए फिर वो आ, फैसला लेती है क्या करना चाहिए। सर्वे में उन्होंने ये देखा कि जनता इसकी गंगोत्री की ये बोल रही है कि कर्नल कोठियाल की, क्योंकि वो कर्मभूमि रही है और क्योंकि वहाँ से हमारे सबसे ज़्यादा लड़के आर्मी में जो भर्ती हुए हैं कोई ढाई हज़ार के करीब, उतने से ज़्यादा हमारे ट्रेन हो रखे हैं वहाँ के इलाके से। यूथ फाउंडेशन की शुरुआत हमने गंगोत्री से करी है। ये जो नेहरू पर्वतारोहण संस्था है जिसके हम प्रधानाचार्य थे पाँच साल, उसका एक बहुत बड़ा पूरे गंगोत्री घाटी में हर गांव में एक दबदबा है, एक रोल है, क्योंकि वहाँ के ट्रेंड बच्चे इन जगहों के हैं। तो ये सब देख करके जनता की भी जो रिक्वेस्ट थी उसको देखते हुए आम आदमी पार्टी ने ये डिसाइड करा कि मिथ्या तो है कि गंगोत्री से जो विधायक बनता है वो सरकार उस पार्टी की बनती है, लेकिन इस बार जनता की बात सुन करके उन्होंने गंगोत्री से डिक्लेयर करा है कि मुख्यमंत्री चेहरा जो कि अजय कोठियाल को बनाया गया है वो वहां से लड़ेगा।
गंगोत्री सिर्फ इस ये मिथ्या नहीं है कि वहां से जो पार्टी जीतती है, जिस पार्टी के कैंडिडेट वहां पर जीतते हैं, विधायक बनते हैं, वही चुनाव में जो है सत्ता तक पहुंचते हैं चुनाव के बाद। एक और गंगोत्री चीजों के लिए जाना था, चार धाम में गंगोत्री का एक अपना स्थान है और कहते हैं गंगा वहीं से निकलती है, तो क्या माना जाए आप जब जीतेंगे वहां से तो विकास की गंगा भी वहीं से निकलेगी?
गंगा तो हमेशा ही विकास की रही है, इस बार विकास की गंगा वहां से निकलेगी। दूसरा आप ये देखो, गंगोत्री में जो बीजेपी कांग्रेस के जो चेहरे हैं वो भी तो जनता को एक्सेप्टेबल नहीं है। गोपाल भाई थे, बड़े अच्छे थे, पर अनफॉर्चुनेटली नहीं रहे। अब उसके बाद में वहाँ पे कोई है ही नहीं इस प्रकार का कि जो बोल सके कि मैं खाली ये नहीं कि इलेक्शन लड़ूंगा, वो ये बोल सके कि मैं यहाँ पे आकर के और बदलाव लेकर के आऊँगा, इंप्रूवमेंट लेके आऊँगा। तो उस चीज़ों में तो उनको बिल्कुल भी जानकारी नहीं है। तो इसलिए जनता भी चाहती है कि वाकई में सरकार जो बननी चाहिए, अगर गंगोत्री मिथ्या है तो कर्नल अजय कोठियाल जैसे लोग आने चाहिए, आम आदमी पार्टी जैसी टीम आनी चाहिए, अरविंद केजरीवाल जी जैसे लोग आने चाहिए यहाँ सरकार को मदद करने के लिए, जो कि समझदार, पढ़े लिखे और ग्राउंड पे करके साबित करने वाले लोग हैं।
जब से आपके चेहरे को लेकर जनता के बीच में आम आदमी पार्टी गई है, तब से तमाम दौरे आप कर रहे हैं, लगातार जनता के बीच जा रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, आपका दौरा भी हो रहा है। किस तरह का माहौल देख रहे हैं जमीन पर, धरातल पे किस तरह का माहौल देख रहे हैं आप?
एक तो होता है कि हर किसी को ना अपनी शक्ल अच्छी लगती है, शीशे में देखो तो, तो वो भी एक वो है जो कि गलतफहमी हो जाती है। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है, जब हम लोगों से मिल रहे हैं आजकल तो कहीं होता है ना, आप उसकी आंख में देखो, कहीं होता है कि वो आपसे जब सवाल कर रहा है तो उसके लहजे का क्या तरीका है, उसे बोलेंगे ह्यूमन इंटेलिजेंस। और ये तो मैंने सीखी है फौज में, जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों को मारने के लिए इतना आसान थोड़ी है, सोर्स बनाने पड़ते हैं, पता चला सोर्स ही आपका बेवकूफ़ बना रहा है। वो जब जो चीज़ें सीखी हैं यहाँ उत्तराखंड की सिंपल जनता से जब मैं इंटरेक्ट कर रहा हूँ तो वो तो उम्मीद की तरफ हमारे तरफ देख रही है। वो कह रही है कि हम परेशान हैं, लेकिन हमें ये भी नहीं पता कि इस परेशानी का सॉल्यूशन क्या है। लड़का बीस इक्कीस साल का हो गया है, आगे क्या करेगा? उसकी माँ बोल रही है मैं खेती बाड़ी कर सकती हूँ, मैं इसके लिए खाना पीना कर सकती हूँ, पर रोजगार के लिए क्या सिखाना है वो तो मैं नहीं कर सकती। तो कर्नल तेरे जैसे लोगों को आना चाहिए, वो हमसे उम्मीद करते हैं। और वाकई में हम उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जब हम सरकार में आएंगे तो जो मुद्दे बोल रहे हैं, रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य, उनको ज़मीन पे कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे। अभी तक तो उन्होंने नेताओं से सुना है ना, हम करेंगे, हम ऐसा करेंगे, आगे कुछ बोल नहीं पाते, जानकारी होती नहीं है नेताओं को। वही चीज़ हम बताने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों को समझ में आ रही है।
कर्नल साहब, उत्तराखंड में अभी तक 21 साल के उत्तराखंड में कभी बीजेपी कभी कांग्रेस यहाँ पे सत्ता में रही, और जो क्षेत्रीय पार्टी है यूकेडी, अगर दो चार पाँच सात सीटें भी जीती, जो क्षेत्रीय पार्टी है चाहे सपा बसपा यूकेडी, तो वो कहीं ना कहीं इन्हीं दोनों पार्टी के साथ चली गई और बड़ी पार्टी होने के नाते उस पार्टी को नुकसान भी हुआ। आप क्या देखते हैं, चूंकि चुनाव में आप लगे हुए हैं, 2022 आपके निशाने पर है, आप क्या देखते हैं कि क्या स्थिति पार्टी रहने वाली है और आगे चल के क्या लगता है कि इन दोनों पार्टी के लिए तीसरे विकल्प के रूप में आप उभर के सामने आ रहे हैं?
देखो, सर्वे जो बता रहा है, कई मतलब इन पार्टियों का सर्वे, वो तो कह रहे हैं हंग असेंबली हो रही है। मतलब हम नहीं समझते कि खाली हंग असेंबली है, वो तो आज की तारीख है, क्योंकि हंग असेंबली की बात हो रही है कि आम आदमी पार्टी आ रही है। कहीं बीजेपी का सर्वे बोल रहा है कि छब्बीस सीट उनको शायद मिल रही है, कि अब और ग्राफ गिरेगा।
अब इस तरीके की अगर उनकी इंटरनल बातें हो रही हैं तो वो तो एक ही तरफ देख रहे हैं दिल्ली कि कैसे मोदी जी आ जाएं, कैसे अमित शाह जी आ जाएं, कैसे नड्डा जी आ जाएं, तो हमारा शायद नदी पार करवा देंगे, नहीं तो हम तो डूबते हुए जहाज हैं। अब अगर वो डूबते हुए जहाज हैं, इस टाइम पे उन्होंने ये सोच लिया है, तो वो तो आम आदमी पार्टी के लिए वैसे ही बेनिफिशियल है। और क्योंकि बेनिफिशियल इसलिए भी है कि एक बार पावर में आने के बाद हम वाकई में साबित करके दिखा देंगे कि इफेक्टिव गवर्नेंस का क्या मॉडल होता है। तो वो तो अभी टाइम बोलना जल्दी है, मतलब का, काफ़ी टाइम बचा हुआ है, इस टाइम पे ये बोलना जल्दी है कि हम कितनी सीटें लाएंगे, लेकिन पावर में जरूर आ रहे हैं अच्छे तरीके से।
अच्छा, जब शुरू में आप लोग, आपकी पार्टी यहाँ पर आई थी तो उस वक्त ये बातें हो रही थी कि आ, हमारे हमारे सामने बीजेपी है, कांग्रेस कहीं नहीं है। आज की स्थिति आप क्या देखते हैं, धरातल पर क्या स्थिति देखते हैं, आज की वर्तमान स्थिति क्या है?
आज की तारीख में भी स्थिति वही है। देखो, पार्टी सरकार में, सरकार किसकी है अभी? बीजेपी की, तो हम तो बीजेपी से ही कॉम्पीट करेंगे। कांग्रेस तो वैसे ही विपक्ष में है, उससे तो कॉम्पीट करने का मतलब ही नहीं है। वैसे भी कांग्रेस के जो सिस्टम है वो तो दिख रहे हैं कि वो इंटरनली और टूटती जा रही है, उनके बंदे कहीं टूट करके जा रहे हैं, कब जाने वाले हैं ये अभी कुछ कह नहीं सकते। बीजेपी जो है, ये नहीं कि बीजेपी का वर्चस्व बहुत स्ट्रांग है आज, अपने आप ही तोड़ा है उन्होंने। है पुरानी, सौ साल पुरानी पार्टी, पर साढ़े चार साल में एक भी नौकरी नहीं लगी किसी की भी, मतलब सरकारी नौकरी। साढ़े चार साल में तीन मुख्यमंत्री बदली कर दिए, तीसरे मुख्यमंत्री जी जरूर कहीं नेगेटिव नहीं दिख रहे हैं, लेकिन पॉजिटिव भी तो नहीं दिख रहे। खाली बोलना कि युवा मुख्यमंत्री हो,
नहीं, इसी सवाल पे मैं आ रहा था कि आजकल रोजगार को लेकर तमाम बातें हो रही है। रोजगार आपने तो अपने सरकार तो कहती है कि हम हमने पांच लाख लोगों को रोजगार दिया, सात लाख लोगों के दावे हो रहे हैं। दूसरी तरफ हरीश रावत कह रहे हैं कि बत्तीस सौ नौकरी दिखा दें तो हम राजनीतिक संन्यास ले लेंगे। आपको क्या लगता है धरातल पे असल में स्थिति क्या है?
ये तो देखो ओपन इन्फॉर्मेशन है, मेरे को तो कोई बोल दे कि एक भी रोजगार कौन सा दिया है, मतलब जहाँ पे उन्होंने फॉर्म भरा है पाँच सौ सात सौ रुपये लिए और उसके बाद में वो वैकेंसी कैंसिल कर दी, तो ये रोजगार कहाँ से हो गया? अगर कोई लड़का दिल्ली में जाकर के किसी होटल में नौकरी कर रहा है, वो इन्होंने थोड़ी रोजगार दिया है, वो तो बेचारा मजबूरी में गया है वहाँ पे। इनके रोजगार तो मेरे को नहीं दिखता कोई भी शुरू हुए, या मेरे को पता चले तो मैं उनको सुझाव दूं तो आप और अच्छे तरीके से करो।
इस चुनाव में जब जनता के बीच आप जा रहे हैं तो कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो जनता के आपको लगता है कि इन मुद्दों को लेकर जनता में काफी नाराजगी है?
रोजगार सबसे पहले है, सबसे पहले महिलाओं की सबसे ज़्यादा चिंता है, हमारे बच्चों का भविष्य तो होना चाहिए। रोजगार हो गया, उसके बाद हमारे उसमें आ रहा है स्वास्थ्य, फिर आ रहा है सॉरी फिर आ रहा है हाँ शिक्षा, फिर आ रहा है स्वास्थ्य, फिर बिजली पानी, फिर उसके बाद में टूटी हुई सड़कें, फिर उसके बाद में भ्रष्टाचार, ऐसे बहुत सारे हैं। पर ये मेन मुद्दे जो हैं ये जनता की तरफ से बहुत बुरी तरह से आ रहे हैं और इन्हीं को हमने एड्रेस करना है। और एड्रेस करने का अगर मैं बोलूँ, ये तो वो वाले मॉडल है जो हमने कामयाब कर दिए हैं इस पार्टी ने। तो पार्टी को आता है तरीका किस तरीके से अच्छे स्कूल चलने चाहिए या कैसे अच्छे हॉस्पिटल चलने चाहिए, रोजगार के लिए तरीके, वो तो मैं खुद सामने उदाहरण हूँ।
अगर यूथ फाउंडेशन जैसी संस्था जो अपने अपने ही जरिए से बनाई, अपनी रिसोर्सेज से बनाई और बारह तेरह हज़ार लड़के लड़कियाँ भर्ती हो गए, तो सरकार में आने के बाद तो हम एक लाख कर देंगे उसे।
अगर सरकार में आते हैं तो आपका कॉन्सेप्ट क्या है, किस तरह से काम करेंगे रोजगार के क्षेत्र में, पलायन के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में? क्योंकि ये बुनियादी सवाल हैं जिन जिनको लेकर हर बार सरकार जो होती है वो वर्तमान में वो अपने दावे करती है, विपक्ष वाले अपने दावे कर, दावे करते हैं और वो कहते हैं हमारी सरकार आएगी तो हम इन सब चीज़ों को एड्रेस कर लेंगे, हम इस चीज़ों को खत्म कर देंगे। लेकिन आपका क्या कॉन्सेप्ट है, कि आपका क्या मॉडल है?
हमारा मॉडल सिंपल सा है, हम दिखाएंगे कि जो हम कर चुके हैं, दिल्ली में तो बन चुके हैं ना अच्छे हॉस्पिटल, दिल्ली में अच्छे स्कूल हैं। आप स्कूल की वहाँ पे कल्पना देखो, कल्पना करो कि प्राइवेट स्कूल से लोग अपने बच्चों को निकाल के दिल्ली स्कूल में ले जा रहे हैं। अब जैसे उदाहरण के तौर पे प्राइवेट स्कूल से जब बच्चे को निकालो तो प्राइवेट स्कूल ना टीसी नहीं दे रहा है, वो कह रहा है कि कोई ना कोई बहाना मार रहा है, तो माँ बाप भी बेचारे कितना वो करें। तो सरकारी स्कूल में ये पॉलिसी बनाई गई है कि लड़का आया, उसका एडमिशन आप लो और उसके बाद में तुम्हारे ऑफिस से, सरकारी स्कूल से उस लड़के के प्राइवेट स्कूल में कोई जाएगा और टीसी लेकर के आएगा, जिसको कि सरकारी कर्मचारी को तो मना नहीं कर सकते। इस प्राइवेट स्कूल में जो तनख्वाह थी, जो फीस थी, साढ़े चार हज़ार रुपये, सरकारी स्कूल में ज़ीरो फीस है, एक पैसा नहीं है। यहाँ तो कुछ तो फीस देते हैं ना हम सरकारी स्कूल में भी, वहाँ ज़ीरो फीस है। और उस ज़ीरो फीस के अलावा वहाँ पे किताबों के लिए, वहाँ पे ड्रेस के लिए, वहाँ पे कोचिंग के लिए अंदर ही अलग से खर्चा करा जाता है। उसके बाद में आप देखो रिजल्ट, अभी इस बार का रिजल्ट है, मतलब एक स्कूल में तो पचास बच्चों में से पैंतीस बच्चे नीट के एग्जाम में निकले हैं, आईआईटी में निकले हैं। बारहवीं का रिजल्ट है 99% पास। अगर ये वाला एक कैरेक्टर बिल्डिंग वाला जो कोचिंग का, जो टीचिंग का जो तरीका है, क्या हमें uttarakhand में नहीं लेके आना चाहिए? हम यही जनता को समझा रहे हैं, ये मॉडल कामयाब है, खाली इस मॉडल को हमने यहाँ पे रेप्लिकेट करना है।
कर्नल साहब, आपको जब से आप यहाँ पर चुनाव में आए हैं और गंभीरता से जमीन पर काम कर रहे हैं, तब से कभी कांग्रेस कहती कि बीजेपी की बी टीम है, बीजेपी कहती कांग्रेस की बी टीम है। असल में आप, आपकी स्थिति क्या है यहाँ पर कि, और दोनों जो पार्टियां हैं वो आप पर जिस तरह से हमला के पीछे वजह क्या मानते हैं?
देखो, कहते हैं ना कि अगर एक दुश्मन की पोस्ट है, आप उस पर हमला करने जा रहे हो तो जाहिर है कि सामने से गोली चलेगी। अगर सामने से गोली नहीं चल रही है तो दो ही कारण होते हैं, या तो आपका निशाना जो टारगेट है आप वो गलत टारगेट की तरफ जा रहे हो, दुश्मन है ही नहीं वहाँ पे, और दूसरा हो सकता है कि वो आप पे एम्बुश लगाने के लिए बैठा है। दोनों के दोनों बीजेपी कांग्रेस हम पे गोली चला रही है, इसका मतलब हमारा टारगेट भी ठीक है, हमारी दिशा भी सही है, हमारा डिस्टेंस जो कवर कर रहे हैं वो भी सही है, अप्रोच भी सही है। इसमें तो कहीं वो नहीं कह सकते कि आम आदमी पार्टी की एंट्री कैसे है। ए बी सी मेरे को पता नहीं, इनके यहाँ कौन सा ए कैंडिडेट होता है, बी कैंडिडेट होता है, सी कैंडिडेट होता है। आजकल मैं सुन रहा हूँ सर्वे में ये कर रहे हैं कि किसको टिकट देना है किसको नहीं देना, ये भी देख रहे हैं कहीं ऐसा ना हो इसको टिकट देने की तैयारी करे और ये भाग करके कांग्रेस वाला बीजेपी में चली जाए। आम आदमी पार्टी आम इंसान की ए टीम है और उस तरीके से काम कर रही है।
आप बीजेपी और कांग्रेस दोनों का ये आरोप है कि आपके पास 70 सीटों पे 70 कैंडिडेट नहीं है और आप इंतजार कर रहे हैं कि दोनों पार्टी में कहीं ना कहीं टिकट देने के बाद जो बी जो कैंडिडेट रहेंगे, जो कि उनका आपने जो कहा ए और बी, तो जो दूस जिनको नहीं दिया उनको आप अपनी पार्टी में लपक कर उनको टिकट लेंगे और इसका इंतजार चल रहा है। क्या असल स्थिति क्या है?
देखो, हमने तो अभी तक 31 विधानसभा में प्रभारी घोषित कर दिए, उनको इसलिए भी करा है कि मतलब 99% वही हमारे कैंडिडेट हैं। आम आदमी पार्टी ने तो ये कर दिया है, बीजेपी का तो मेरे को लगता नहीं आखिरी के 10-15 दिन तक भी कोई बोल पाएगा कि उनका वाकई में कौन कैंडिडेट है। हम तो आपके इस चैनल के जरिए पूछ रहे हैं, अजय कोठियाल को तो गंगोत्री से डिक्लेयर कर दिया है ना कि ये यहाँ का विधायक का चेहरा है, ये लड़ेगा यहाँ से। आप पूछिए कांग्रेस बीजेपी से, गंगोत्री तो पुरानी सीट है, कम से कम वहाँ पे तो बता दो कौन है तुम्हारा लड़ने वाला, ताकि हम उसको भी थोड़ा सिखाना शुरू करें कि चलो हेल्दी कंपटीशन होगा। कल वो हमारे खिलाफ गंदी बातें करेगा, शुरू कर दी होंगी, हम उसे बोलेंगे अच्छी बातें करते हैं, तो हम तो एक कैंडिडेट डिक्लेयर्ड है ना, और पार्टियों का तो कोई नहीं है, तो चलो हमारे अगेंस्ट कौन है उसका भी बता दें। तो कम से कम गंगोत्री देवस्थानम का इलाका है, वहाँ से गंगा जा, जान बचाने वाली गंगा बहती है, वहाँ से एक अच्छी पॉलिटिक्स की शुरुआत करेंगे।
जब आपने गंगोत्री की बात की, देवस्थानम की बात की, तो निश्चित तौर पर आध्यात्मिक राजधानी की भी बात होनी चाहिए। इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्या कॉन्सेप्ट है, किस तरह का मॉडल है कि आप जब सरकार में आएंगे तो उत्तराखंड को आध्यात्मिक राजधानी बनाएंगे?
देखो, उत्तराखंड में तो बचपन से जब एक इंसान पैदा होता है तो उसके जो संस्कार है, उसके जो रूटीन है, वो इस तरीके के है कि वो ना एक आध्यात्मिक भावना लेके आता है। ऊपर से हिमालयी क्षेत्र में रहता है, जहाँ से गंगा नदी बहती है, यमुना नदी बहती है, जिंदगी देने वाली नदियाँ बहती हैं। यहाँ पे संस्कार किस तरीके से हैं, कुछ ऐसे गांव हैं वहाँ पे ना जब एक इंसान मरता है तो उसको सीधा जलाने के लिए शमशान घाट नहीं ले जाते, उसे पहले खेत में ले जाते हैं, तो उसको याद दिलाते हैं मरे हुए इंसान को कि ये वो खेत है जहाँ पे जब तू बच्चा था तो यहाँ पे ना हल लगाया करता था, यहाँ तूने धान, धान फेंका है, उसके बाद वो जो अनाज निकला है वो तूने खाया, फिर उसको लेके जाते हैं और झरने के पास ये वो जल है जो कि तेरे जानवर भी पीते थे, तू अपने खाने में भी मिलाता था, तू अपने खेतों में भी ले जाता था। उसके बाद में उसे ले जाते हैं, ये तेरे दादा की छान होती थी, यहाँ पे बकरियां होती थी, याद है तू छोटा सा बकरियों का दूध निकालने की कोशिश करता था, भूल गया था तू, तेरे को आता नहीं था। फिर उसको ले जाते हैं एक पत्थर के पास, ये हमारा देवता है, हर बार जब कोई वो होता था फंक्शन तो यहाँ पे तू भी टीका लगाता था। ये सब याद दिलाने के बाद में तब उसको बोलते हैं अब तू आखिरी तेरा यात्रा तेरी शुरू हो रही है गांव छोड़ने की। इससे बढ़िया आध्यात्मिक जानकारी क्या है। यहाँ पे चार महासु देवता होते हैं, यहाँ पे स्वर्ग रोहिणी है, यहाँ पे भरत राजा जो थे जिनके नाम भारत पड़ा है, उनका जन्म स्थल है कण्व आश्रम। चारधाम यात्रा होती है। अगर हम इन सब चीज़ों को रजिस्टर कर दें और उसके बाद में एक मिनिस्ट्री बना दें और उसके बाद में उसमें डिपार्टमेंट बना दें, तो चार धाम यात्रा में अगर कोई इंसान आ रहा है नौ दिन के लिए, उसे बोलो यहाँ पे ये स्वर्ग रोहिणी है जहाँ से पांडव आखिरी में स्वर्ग गए थे, खाली युधिष्ठिर ही पहुँच पाए थे ऊपर तक। तो वो इंसान ना चाहेगा कि मैं जाकर के वो स्थान देख, देख लूँ, वहाँ पे जाकर दो दिन रहना चाहेगा। तो नौ दिन की यात्रा की जगह वो सोलह दिन की बनाएगा कि मैं भरत राजा का स्थान भी देख करके आऊँ। यहाँ रोजगार भी बढ़ेगा, अच्छी भावनाएं जाएंगी और आदर्श समाज भी बनेगा। तो ये करना है हमने उसमें।
जी, आप जैसे ही हम अभी कोरोना काल की बात, बाद की स्थिति की बात करते हैं तो इसमें सबसे पहला मुद्दा तो एक तो बेरोजगारी है ही, उसके बाद महंगाई चरम पे है इस वक्त। और पहाड़ों में आपने आपका पिछले बयान भी देखा था, तमाम राजनीतिक पार्टियां भी कहती हैं हजार रुपए से ज्यादा गैस सिलेंडर के दाम हो गए, सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं, तो ये तमाम मुद्दे कितना प्रभाव डालेगा इस चुनाव पर?
जनता को ये समझना चाहिए कि क्या होता है कि इलेक्शन अभी ये कर देंगे दो सौ रुपये, चार साल तक रखा है इन्होंने सौ रुपये की कीमत दो सौ, आखिरी के दो महीने में दो सौ का डेढ़ सौ कर देंगे और बोलेंगे हमने कीमत कम कर दी। जनता को ये समझने की ज़रूरत है कि ऐसी वाली चीज़ें जो हैं उसमें ना इनकी बौखलाहट जो है, इनके जो हमें बहकाने के तरीके हैं उनमें ना आए। ये अचानक क्या करेंगे, कहीं सबका दिमाग बदली करेंगे, हो सकता है पाकिस्तान में अटैक कर दें और उसके बाद में ना राष्ट्रवाद की कोई भावना लेकर के आ जाए। जनता को समझना है, हम उत्तराखंडी हैं, हमें uttarakhand को देखना है। अगर uttarakhand में हमारा भविष्य, हमारे बच्चों का भविष्य खत्म हो रहा है और इनकी जुमलेबाजी चलती रहेगी तो कहीं ना कहीं हमें भी पापी बोला जाएगा। हमें इन चीज़ों पे नहीं पड़ना है, हमें वाकई में एक समझदारी से इनको दुत्कारना है इस बार और इनकी बातों में नहीं आना, नहीं तो ख़त्म है हम लोग।
कर्नल साहब, आप फौज में रहे और फौज में अनुशासन का बड़ा महत्व है। आपके शरीर में भी आप बार-बार कहते हैं कि गोलियां हैं हमारे शरीर में, तो उसका अनुभव कितना यहाँ पे फायदा पहुंचा रहा है आपको और किस तरह से उसको देखते हैं फौज का अनुभव?
फौज का अनुभव तो बहुत अच्छा है। मतलब जो डिसिप्लिन है, खाली एक डिसिप्लिन नहीं होता, कोई भी काम करने का ना तरीका होता है। पहले आप सोचते हो अच्छा कौन कौन से पांच काम है, उसके बाद कहते हो ओके इनमें से सबसे इम्पोर्टेंट कौन सा है, फिर आप कहते हो इसको करने का तरीका क्या है, फिर आप कहते हो इसको करने के लिए रिसोर्सेज क्या ज़रूरत है, फिर कहते हो इन रिसोर्स के साथ में कितनी मैन पावर लगेगी, कितना खर्चा होगा, फिर होता है अगर नहीं हुआ तो फिर दूसरा ऑप्शन क्या है। तो आप ना पूरा प्लान बनाते हो और उसके बाद शुरू करते हो। हम तो वही चीज़ें कर रहे हैं और वही तरीका है काम करने का, और वही कोई भी समझदार मैनेजमेंट जो जानता है वो उसे करना चाहिए। हमारे नेता बेचारे जानते नहीं, वो बुकला इधर उधर रहते हैं तो वो दूसरे काम करते हैं, वो जनता को किसी और कहानी को सुनाने की कोशिश करते हैं। कभी काला कौवा की कहानी सुनाते हैं, कभी नरेंद्र सिंह नेगी जी का गीत सुना देते हैं, कभी झील में बोलते हैं कितना नीला पानी है देखा आपने, मतलब क्या बेवकूफ़ बनाने वाली कहानियाँ करते हैं।
बीजेपी कह रही है अब की बार साठ पार, कांग्रेस कह रही है कि हम पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएंगे। आम आदमी पार्टी का टारगेट क्या है?
आम आदमी पार्टी का टारगेट है कि पूरे उत्तराखंड का नवनिर्माण, और नवनिर्माण का मतलब है उत्तराखंड की ज़मीन में हर जगह एक तरक्की होनी चाहिए। ज़मीन की अगर हम बनावट नेतागिरी पॉलिटिकल तरीके से देखें तो सत्तर विधानसभा में ये पूरा कवर होती है। आम आदमी पार्टी पूरी सत्ता और विधानसभा में तैयारी करेगी और यहाँ पे इलेक्शन लड़ेगी। बहुमत में आम आदमी पार्टी आ रही है। अभी टाइम है, अभी उस पर आगे चर्चा करेंगे।
जनता से कुछ अपील करेंगे कर्नल कोठियाल साहब, चूंकि उत्तराखंड के जमीन से जुड़े हुए नेता हैं, अब तो नेता हो गए, पहले फौजी थे, अब नेता भी हैं। क्या अपील है यहाँ की जनता से आपकी?
फौज में बोलते हैं नेता को लीडर, लीडर तो हमेशा ही रहेंगे हम। यहाँ की परिभाषा जो नेता की है वो नहीं बन पाएंगे। जनता से हमारी जरूर अपील नहीं है, जनता से हमारे को एक मैसेज देना है कि अगर इस समय जब मौका है बदलाव का, जो 21 साल पहले जब उत्तराखंड यूपी से अलग हुआ था और हम देखते थे, उनको पूरा करना है। अगर हमें वाकई में चिंता है अपने बच्चों की, अगर हमें वाकई में चिंता है कि आ, महिलाओं के चेहरे पे मुस्कुराहट होनी चाहिए, बुजुर्ग लोग अब सुखी मन से रोज़ सुबह शाम सूरज की तरफ देखें, पूजा पाठ करें, तो हमें ज़रूर इस बार अपनी पॉलिटिकल पार्टी जो सोच है उसको बदली करे बगैर, चाहे वो बीजेपी की सोच है उनकी, चाहे कांग्रेस की है, उसको मत बदली करो, लेकिन इस बार आम आदमी पार्टी को ज़रूर मौका दो जो पूरी यत्न करके आगे आ रही है, जिसने साबित करके दिखाए हैं सारे मुद्दे जो उत्तराखंड की ज़रूरत है दिल्ली जैसी जगह में, जिन्होंने खुद कर्नल अजय कोठियाल जैसे आदमी को जो शादीशुदा नहीं है आगे खड़ा कर रखा है, जो एक पॉलिटिशियन नहीं है, जिसको कि डेपुटेशन में भेजा गया राजनीति में, इस डेपुटेशन में मदद करो अजय कोठियाल की कि वो उत्तराखंड के नवनिर्माण की एक परिभाषा सही बनाए और उसके बाद में आ, सब एक आदर्श उत्तराखंड की कल्पना के लिए आगे जुड़ो।
तो ये थे हमारे साथ कर्नल अजय कोठियाल, जो कह रहे थे कि इस बार उनकी पार्टी सत्ता तक पहुंचेगी और वो जनता से भी अपील कर रहे हैं कि वो उनका साथ दें ताकि उत्तराखंड के नवनिर्माण में काम किया जा सके। अपने कैमरा सहयोगी सौरभ के साथ प्रवीण कुमार, India News.
चलिए DevBhoomiLive में फिलहाल बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए India News.